हैलो एंड असलाम अलेकुम वेलकम तो रुकसाना साजित व्लॉग क्या हाल चाल है आप सबके आज की वीडियो में हम आप से शेयर करने जा रहे हैं कि टर्मेरिक रूट्स को किस तरह से ड्राइ किया जाता है और फिर इसको पाउडर फॉर्म में तबदील कर दिया जाता है अगर तो आप मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को लाइक कर दीजेगा सबस्क्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजेगा कच्ची हल्दी या टर्मरिक रूट्स हमें सबजी की दुकान से बहुत असानी से मिल जाती हैं तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले तो हमें टर्मरिक रूट्स को बहुत अच्छे तरीके से पानी से धो डालना है और फिर किसी भी पतीले में हम पानी को उबाल लेंगे बिल्कुल ऐसे ही जैसे हम आलू उबालते हैं और जब पानी उबल जाएगा तो फिर हम इसके अंदर अपनी टर्मरिक से इसके अंदर डाल देंगे और तक्रीबन तीन ये चार मिनट उबालने के बाद हमने चेक कर लेना है किसी भी एक टर्मरिक को बाहर निकालने के बाद कि अगर ये सॉफ्ट हो गया है तो ताइट्समीन कि ये हमारी टर्मरिक जो है वो बिल्कुल तैयार हो गई है फ्लेम को कर देंगे ओफ और फिर इसके बाद हम किसी भी स्ट्रेनर की मदद से अपनी तमाम टर्मरिक को बाहर निकाल लेंगे और जिस पानी में हमने इसे उबाला है उसको हम हर्गेज हर्गेज भी वेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि इस पानी में हल्दी के एंटी फंगस प्रॉपर्टीज जो है वो शामिल हो गई है तो ये पानी हम ठंडा होने के बाद अपने गमलों में और पौदों में डाल सकते हैं ताके उनके अंदर किसी भी किसम के फंगस का हमला ना हो अच्छा जी तो तर्मेरिक जब थोड़ी सी ठंडी हो जाए तो हमने इसको बिल्कुल बारीग बारीग स्लाइसिस में काट लेना है बिल्कुल इस तरह से आप शेप का कोई प्रॉब्लम नहीं है आप इस तरह से भी काटना चाहिए नहीं काट ले काटने के बाद आपने तमाम पीसिस को किसी खुले बरतन में खुले मूँ वाले बरतन में जिसमें के हवा का बहुत अच्छे तरीके से गुजर हो सके उसके अंदर हमने डाल देना है और इसको हवा के अंदर रख देना है तक्रीबन दो दिन के बाद जो है हमारी टर्मरिक बिल्कुल ड्राइ हो जाएगी हल्दी के पीसिस को रखे हुए आज तक्रीबन फस्टे है मैंने से हवा में रख दिया है और हल्की हल्की धूप भी आ रही है यहां पर तो आप देख सकते हैं कि अभी इसके जो पीसिस हैं वो थोड़े से सौफ्ट हैं लेकिन नेक्स डे ही यह कितने अच्छे तरीके से सूख चुकी है और क्रिस्पी हो गई है यह देखें यह बिल्कुल ऐसे दबाने से तूट रही है इसका मतलब है कि यह बिल्कुल खुश् पीसने के लिए तयार है आप चाहें तो इसे ग्राइंडर में भी पीस सकते हैं मगर मैं तो इसको देशी तरीके से पीस रही हूँ और वीडियो को लाइक कर देजेगा सबस्क्राइब करना ना भूलिएगा थैंक्स पर वर्चिंग वर्चिंग